परमेश्वर पिता का धन्यवाद हो। आज हम प्रभु के वचन के मनन के लिए पढ़ेंगे प्रकाशितवाक्य और उसका दूसरा अध्याय और उसकी 18 आयत से लेकर 29 आयत तक हम पढ़ेंगे और उसी पर हम मनन करेंगे। थूआतीरा की कलीसिया के दूत को यह लिख, परमेश्वर का पुत्र जिसकी आंखें आग की ज्वाला के समान और जिसके पांव उत्तम पीतल के समान है, वह यह कहता है कि मैं तेरे कामों, तेरे प्रेम और विश्वास और सेवा और धीरज को जानता हूँ, और यह भी कि तेरे पिछले काम पहलों से बढ़कर है। पर मुझे तेरे विरुद्ध यह कहना है कि तू उस स्त्री इजेबेल को रहने देता है जो अपने आप को भविष्यद्वक्तिन कहती है और मेरे दासों को व्यभिचार करने और मूर्तियों के आगे चढ़ाई गई वस्तुएं खाने सिखलाकर भरमाती है। मैंने उसको मन फिराने के लिए अवसर दिया, पर वह अपने व्यभिचार से मन फिराना नहीं चाहती। देख, मैं उसे रोगशैया पर डालता हूँ और जो उसके साथ व्यभिचार करते हैं, यदि वे भी उन उसके से कामों से मन न फिराएंगे तो मैं उन्हें बड़े क्लेश में डालूंगा। मैं उसके बच्चों को मार डालूंगा। तब सब कलीसियाएं जान लेंगी कि हृदय और मन का परखने वाला मैं ही हूँ, और मैं तुम में से हर एक को उसके कामों के अनुसार बदला दूंगा। पर तुम थूआतीरा, थूआतीरा के बाकी लोगों से जितने इस शिक्षा को नहीं मानते और उन बातों को जिन्हें शैतान की गहरी बातें कहते हैं नहीं जानते, यह कहता हूँ कि मैं तुम पर और बोझ न डालूंगा। पर हाँ, जो तुम्हारे पास है उसको मेरे आने तक थामे रहो। जो जय पाए और मेरे कामों के अनुसार अंत तक करता रहे, मैं उसे जाति-जाति के लोगों पर अधिकार दूंगा और वह लोहे का राजदंड लिए हुए उन पर राज्य करेगा। जिस प्रकार कुम्हार के मिट्टी के बर्तन चकनाचूर हो जाते हैं, मैंने भी ऐसा ही अधिकार अपने पिता से पाया है। और मैं उसे भोर का तारा दूंगा, जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है। प्रभु यीशु मसीह के जीवित और सामर्थ्य नाम में आप सभी का स्वागत है। मसीह में मेरे प्रियो, आज हमने जिन वचनों को पढ़ा है उसके अंदर थूआतीरा की कलीसिया के नाम संदेश के बारे में हम पढ़ते हैं, जो प्रभु यीशु मसीह का जो एक शिष्य था, चेला था, यूहन्ना, जिसको परमेश्वर ने परमेश्वर के वचन और मसीह यीशु के गवाही के कारण जो पतमस टापू पर अपनी सजा भुगत रहा था, उस समय परमेश्वर ने उसे दर्शन दिया और आसिया की जो सात कलीसिया थी, हर एक कलीसिया के नाम पत्र को उसने लिखा और हर कलीसिया को उसने भेज दिया। तो थूआतीरा की कलीसिया के बारे में हम पढ़ते हैं। थूआतीरा का मतलब होता है कि स्त्री का शासन, स्त्रियों का शासन, उसका राज्य, उनकी भूमिका। और इस रीति से हम देखते हैं कि हर कलीसिया के अंदर हम देखते हैं कि परमेश्वर कलीसिया को अपनी पहचान पहले करता है। इससे हमें पता चलता है कि परमेश्वर उन कलीसिया के साथ कैसा व्यवहार करने वाले हैं। और उनके साथ साथ उन कलीसिया का समय काल भी बाइबल के ज्ञाताओं के द्वारा बताया गया है और उनके अच्छे कामों के बारे में भी बताया गया है और उनके जो गलतियाँ हैं, उनके जो भी कमजोरियाँ हैं, उनके बारे में भी बताया गया है। और उनके साथ साथ अंत में उनके लिए जो उनके वचन के अनुसार जो चलते हैं, जो जय पाते हैं, उनके लिए एक रिवॉर्ड भी परमेश्वर ने देने के लिए वचन दिया है। तो इन बातों को हम इसके अंदर देखते हैं, लेकिन खास तौर पर जो आज हम मनन करेंगे वो है पच्चीसवीं आयत। वहाँ पर लिखा है, पर हाँ जो तुम्हारे पास है उसको मेरे आने तक थामे रहो। तुम्हारे पास जो है उनको मेरे आने तक थामे रहो। बहुत सी बातें हम हर कलीसिया के अंदर हम देखते हैं और ये बातें इसलिए लिखी हुई हैं कि वर्तमान जो कलीसिया है, प्रभु की कलीसिया, यीशु मसीह ने अपने लहू के द्वारा खरीदे हुए लोगों के लोगों को कलीसिया बताया गया है। और कलीसिया, हम भी कलीसिया हैं। कलीसिया कोई बिल्डिंग नहीं हो सकती, कलीसिया कोई संस्था या संगठन नहीं हो सकता, लेकिन यीशु मसीह पर विश्वास करने वाला हर एक प्रभु की कलीसिया है। हम उसके लिए बुलाए गए हैं। और इसलिए ये थूआतीरा की जो कलीसिया थी उन समय, उनका समय काल जो बाइबल के ज्ञाता वो जो बता रहे हैं कि ईस्वी सन 538 से लेकर 1517 तक उन कलीसिया का समय काल था। उस समय कलीसिया ने पूरे आसिया के अंदर, देशों के अंदर राज किया था। और उस समय उस समय रोमन साम्राज्य ने कलीसिया के अगुवों को अपने राज्य को हाथ में दे दिया था और कलीसिया उस समय बढ़ती चली गई थी और इसी तरह कलीसिया देशों के ऊपर राज कर रही थी। लेकिन अंत में हम देखते हैं कि उसके अंदर जो कमी पाई गई, उसके अंदर जो भी उनकी जो कमजोरी पाई गई, उनको परमेश्वर पहले से ही जानता था। क्योंकि जब कलीसिया के अंदर आशीष होती है तो पूरा संसार कलीसिया के अंदर आता है। लेकिन जब कलीसिया की पड़ती आती है, कलीसिया कमजोर होती है, तब उसके सामने संसार जगत उनका विरोधी हो जाता है। इसके लिए परमेश्वर चाहता है कि कलीसिया को संसार से अलग रहना चाहिए। यहाँ पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह अपने आप को इसके लिए बताते हैं कि यहाँ पर हम पढ़ते हैं प्रभु का वचन कि परमेश्वर का पुत्र जिसकी आंखें आग की ज्वाला के समान और जिसके पांव उत्तम पित्तल के समान है, वह यह कहता है कि मैं तेरे कामों, तेरे प्रेम, विश्वास, सेवा और धीरज को जानता हूँ, और यह भी कि तेरे पिछले काम पहलों से बढ़कर हैं। हालेलुया। मसीह में मेरे प्रियो, जब पहले हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर का पुत्र जिसकी आंखें आग की ज्वाला के समान और पांव उत्तम पित्तल के समान हैं, इन बात से हमें पता चलता है कि परमेश्वर कलीसिया के लिए क्रोध से भरे गुस्से में है, ऐसा हमें पता चलता है। और आगे हम देखते हैं कि कलीसिया के अच्छे कामों को, अच्छे गुणों को परमेश्वर वर्णन करता है। जो भी हम प्रभु के लिए काम करते हैं, प्रभु के लिए हम जीवन जीते हैं, उनका स्मरण परमेश्वर सदा के लिए रखता है। वो कभी भी हमें भूलता नहीं है। और इसलिए यहाँ पर हम देखते हैं कि थूआतीरा की कलीसिया के कामों, उसके प्रेम, उसके विश्वास और सेवा और धीरज को परमेश्वर जानता है। और यह भी जानता है कि पिछले का काम पहले से बढ़कर है। जो अभी जो काम कर रही है वो पहले से बढ़कर कर रही है, मतलब वो कलीसिया उन्नति की ओर जा रही है। लेकिन फिर भी परमेश्वर कहता है कि मुझे तेरे विरुद्ध कुछ कहना है कि तू उस स्त्री इजेबेल को रहने देता है जो अपने आप को भविष्यद्वक्तिन कहती है और मेरे दासों को व्यभिचार करने और मूर्तियों के आगे चढ़ाई गई वस्तुएं खाना सिखलाकर भरमाती हैं। यहाँ पर हम कलीसिया की कमजोरी को, कलीसिया की गलती को हम यहाँ पर पढ़ते हैं, जो परमेश्वर पहले से ही जानता था कि कलीसिया के अंदर इज़बेल की शिक्षाएँ, इज़बेल के काम को पाया गया और इसलिए यह इज़बेल कौन है उसके बारे में भी हमें जानना चाहिए, जो एलिया के समय में अहाब राजा था, उनकी पत्नी थी और वो राजपुत्री थी। और इसलिए इज़बेल खुद भविष्यवक्ता नहीं थी, वो प्रबोधिका नहीं थी, लेकिन वो प्रबोधिका के वो डुप्लीकेट कॉपी कर रही थी। उसके अनुसार काम करने के द्वारा वो लोगों को भरमाती थी, प्रभु के सेवकों को वो आकर्षित करती थी, प्रभु के सेवकों को अपने वश में कर लेती थी, उनको पाप करवाती थी और उनको मार डलवाती थी, ऐसे दुष्ट काम करवाती थी। और मूर्ति पूजा के आगे जो भी चढ़ाई गई वस्तुएँ उनको खा खिलाकर उनको भरमा देती थी। यह काम इज़बेल का था और वही काम वर्तमान कलीसिया के अंदर लाओ ये थूआतीरा के कलीसिया के अंदर भी पाए गए, क्योंकि जब कलीसिया संसार पर राज करती है तो संसार कलीसिया के अंदर आ जाता है और धीरे-धीरे अपने कामों को वो उसके अंदर प्रकट करता है। और एक ऐसा समय आ जाता है कि कलीसिया जब कमजोर होती जाती है तब संसार कलीसिया के अंदर प्रबल होता जाता है। संसार के काम कलीसिया के अंदर फैलते जाते हैं और उस समय कलीसिया जिसने संसार के साथ मेल मिलाप कर लिया, संसार के साथ कंप्रोमाइज़ कर लिया होता है, और इसलिए संसार को बाहर निकालना, संसार की बातों को बाहर निकालना उसके लिए असंभव हो जाता है। इसके लिए परमेश्वर पहले से ही इस कलीसिया को चेतावनी देता है कि जो इज़बेल को तू रहने देता है, मतलब कि कलीसिया ने संसार से, जगत से, जगत के राजाओं से कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया है, वो कलीसिया के अंदर रहकर धीरे-धीरे अपनी सत्ता को, अपने कामों को वो धीरे-धीरे प्रकट करता जाता है। उसके द्वारा परमेश्वर की कलीसिया अशुद्ध होती है, परमेश्वर की कलीसिया गिरती चली जाती हैं, वो कमज़ोर होती जाती हैं। और इसीलिए परमेश्वर कहता है कि संसार से अलग रहना, संसार के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, संसार की चीज़ों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, उससे अलग रहना। पहले से परमेश्वर ने हमें सिखाया है। उसके वचन के अंदर हम बार-बार पढ़ते हैं कि संसार के, संसार से और संसार से प्रेम मत करो, उनकी बातों से प्रेम मत करो।
क्योंकि अगर उनसे हम प्रेम करेंगे, उनके साथ मेल मिलाप करेंगे, तो एक दिन वो हमें अपने कब्जे में कर लेंगे। इसीलिए परमेश्वर चाहता है कि कलीसिया संसार से अलग रहे। और आगे वो कहता है कि इसलिए मैं उनको आ, मन फिराने के लिए मैंने अवसर दिया, पर वह अपने व्यभिचार से मन फिराना नहीं चाहती। यह जो स्त्री थी इजेबेल, जो अहाब की पत्नी थी, वो एक राजपुत्री थी, वो रानी थी, और इसीलिए अहाब को वो अपने कस, वश में भी कर लेती थी। इतना ही नहीं, लेकिन जितने भी प्रभु के सेवक थे, जो भी प्रभु के लोग थे, उनको भरमा देती थी। इसलिए परमेश्वर आज की वर्तमान कलीसिया के लिए भी, यह कलीसिया के से हम सीखना चाहिए कि जो कलीसिया संसार से कॉम्प्रोमाइज़ करती है, उनके लिए आने वाले समय में कठिनता आएगी, उनके लिए आने वाले समय में दुख से भरे दिन आएंगे, क्योंकि उसने संसार से मेल मिलाप कर लिया है, समझौता कर लिया है। यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रभु का वचन बाईसवीं आयत में पढ़ते हैं तो वहाँ पर ऐसे लिखा है कि मैं उसे रोग सैया पर डालता हूँ और जो उसके साथ व्यभिचार करते हैं, यदि वे भी उसके से कामों से मन न फिराएंगे तो मैं उन्हें बड़े क्लेश में डालूंगा। यहाँ पर प्रभु का वचन कहता है कि मैं उसे रोग सैया पर डालता हूँ, उसे मैं खटिया पर गिराता हूँ, और जो उनके साथ व्यभिचार करेंगे, उनके साथ मेल मिलाप करेंगे, उनकी शिक्षा में भागी होंगे और वो मन नहीं फिराएंगे, तो उनको मैं क्या करूँगा, क्लेश में डालूंगा। आज संसार के काफ़ी लोग, संसार के जो प्रभु की कलीसिया क्लेश में दुख उठाते हैं, उनका कारण यह भी होता है कि वो संसार से, इज़बेल से वो समझौता कर लेते हैं। उनका फलस्वरूप कलीसिया के अंदर दंड आता है, कलीसिया के अंदर क्लेश आता है। हर बात ऐसा होना संभव नहीं है, फिर भी संभव है कि अगर कलीसिया संसार के साथ, इज़बेल के साथ अगर समझौता करती हैं तो उसको दुख उठाना पड़ेगा। यह परमेश्वर का वचन है। आगे हम पढ़ते हैं कि मैं उसके बच्चों को मार डालूंगा, तब सब कलीसियाएं जान लेंगी कि हृदय और मन का परखने वाला मैं ही हूँ। मैं बच्चों को मार डालूंगा, मतलब कि जो कलीसिया के लोग जो हैं, माता पिता जो हैं, या तो कलीसिया के अगुए, कलीसिया के सेवकों, अगर कलीसिया के बच्चों को सही शिक्षा नहीं देंगे, पवित्रता के बारे में, संसार से अलग रहने के बारे में, उनको शिक्षा नहीं देंगे, टीचर पढ़ाएँगे नहीं, तो ऐसा समय आएगा क्योंकि इजेबेल की जो शिक्षा है वो बच्चों पर असर डालेगी। और इसीलिए बच्चों को प्रभु में स्थिर करना, बच्चों को, कलीसिया के बच्चों को प्रभु में स्थिर रखना, उनको विश्वास में चलाना कठिन हो जाएगा। और इसीलिए उनकी असर कलीसिया के बच्चों पर पड़ेगा। इसलिए प्रभु कहता है कि अगर ऐसा है तो मैं बच्चों को मार डालूंगा, मतलब कि कुछ मार डालूंगा, मतलब कि आ, कुछ नुकसान कलीसिया को उठाना पड़ेगा, क्योंकि उसने संसार के साथ समझौता किया है। और इसीलिए हमें मन फिराना है, पश्चाताप कर कर ऐसे कामों से हमें मन फिराना है और प्रभु की सिद्ध इच्छा पर हमें चलना है। क्योंकि प्रभु कहता है कि मैं हृदय और मन का परखने वाला मैं ही हूँ और तुम में से हर एक को अपने कामों के अनुसार बदला दूंगा। हमारा परमेश्वर न्यायी परमेश्वर है। वो कभी भी हमें जो दोषी उनको न्यायी नहीं ठहराएगा। लेकिन जो हम विश्वास करते हैं, परमेश्वर ने हमारे लिए एक मार्ग को खोला है कि जो कोई यीशु मसीह पर विश्वास करेगा वो उद्धार को पाएगा, उसको अनंत जीवन प्राप्त होगा। परमेश्वर हमें एक आसान मार्ग दिखाता है। परमेश्वर हमारे लिए एक द्वार को खोला है। परमेश्वर हमारे लिए चिंता करता है, अपने बच्चों के लिए वो चिंता करता है। वो कभी भी अपने लोगों को नाश करने की इच्छा नहीं रखता है। लेकिन परमेश्वर हमें ऐसे क्लेश से बचाना चाहता है। और थूआतीरा की कलीसिया के जो लोग हैं, बाकी लोग हैं जो शैतान की बातों को वो नहीं मानते, उस शिक्षा को नहीं मानते, जो गहरी बातें हैं, अच्छी बातों को, ऐसी बातों को नहीं मानना चाहिए। और इसलिए मैं उन पर बोझ नहीं डालूंगा, ज़्यादा बोझ नहीं डालूंगा, लेकिन तुम्हारे पास जो है उनको तुम थामे रहो। और जो जय पाए और मेरे कामों के अनुसार अंत तक करता रहे, मैं उसे जाति जाति के लोगों पर अधिकार दूंगा। जो हमारे पास है उसे थामे रहना है। दुनिया के अंदर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो शैतान की बातों को जानने की चाहत रखते हैं, शैतान के कामों के बारे में जानने की अपेक्षा रखते हैं, लेकिन प्रभु का वचन हमें साफ साफ मना कर रहा है कि जो बातें शैतान की हैं, जो बातें गहरी हैं, उन पर तुम मत जाया करो, उन्हें तुम मत ढूंढो, लेकिन जो तुम्हारे पास है, परमेश्वर का उद्धार हमारे पास आया है, विश्वास के द्वारा जो धार्मिकता है, मसीह यीशु पर विश्वास करने से जो हमें धार्मिकता में मुफ्त में मिलती है, उन्हें उसी के अंदर हमें स्थिर रहना है। जो सही शिक्षा है, जो हमें बचाती है, सही शिक्षा, जो सुसमाचार है, उस सुसमाचार के बारे में पौलुस भी गलातियों की पत्री के अंदर और पहले कुरिन्थियों के अंदर हमें बताता है, जो सुसमाचार मैंने तुम्हें सुनाया है। गलातियों एक नौ में पढ़ते हैं, जैसा हम पहले से कह चुके हैं वैसे ही मैं अब फिर कहता हूँ कि उस सुसमाचार को छोड़ जिसे तुमने ग्रहण किया है, यदि कोई और सुसमाचार सुनाता है तो शापित हो। जो सुसमाचार मैंने तुम्हें सुनाया है उसको छोड़ और कोई तुम्हें सुसमाचार सुनाता है तो वो शापित हो। गलातियों एक ग्यारह में पढ़ते हैं कि हे भाइयों, मैं तुम्हें बताए देता हूँ कि जो सुसमाचार मैंने सुनाया है वह मनुष्य का नहीं, क्योंकि वह मुझे मनुष्य की ओर से नहीं पहुंचा और न मुझे सिखाया गया, पर यीशु मसीह के प्रकाशन से मिला है। पौलुस इस बात से हमें चेतावनी देता है कि जो सुसमाचार मैंने तुम्हें सुनाया है वो मनुष्य का नहीं, क्योंकि वो मुझे मनुष्य की ओर से नहीं, लेकिन यीशु मसीह के प्रकाशन से मिला है। वही सुसमाचार है। और उस सुसमाचार के बारे में पहला कुरिन्थियों उसके पंद्रह अध्याय में हम पढ़ते हैं कि पंद्रहवें पंद्रहवें अध्याय के अंदर कि हे भाइयों, अब मैं तुम्हें वही सुसमाचार बताता हूँ जो पहले सुना चुका हूँ, जिसे तुमने अंगीकार भी किया है, किया था और जिसमें तुम स्थिर भी हो, उसके द्वारा तुम्हारा उद्धार भी होता है। यदि उस सुसमाचार को जो मैंने तुम्हें सुनाया था स्मरण रखते हो, नहीं तो तुम्हारा विश्वास व्यर्थ हुआ। जो सुसमाचार मैंने तुमको सुनाया, उस सुसमाचार के द्वारा जो तुम्हें अंगीकार किया, तुम स्थिर हो और वो तुम्हारा उद्धार करता है और उसके द्वारा निरंतर उद्धार होता है। उसी में तुम स्थिर हो, उसी को तुम थामे रहो और उसी को तुम स्मरण रखो। जो पहला सा प्रेम उसके अंदर में बना रहना है, जो उद्धार हमने प्राप्त किया है उसी उद्धार में हमें बना रहना है। और इसीलिए कि हम हमारे रास्ते को हम भटक न जाए, जो हमारे पास हैं उनको हमें थामे रहना है। और जो जय पाए और मेरे कामों के अनुसार अंत तक करता रहे, मैं उसे जाति जाति के लोगों पर अधिकार दूंगा। परमेश्वर हमें जाति जाति के लोगों पर अधिकार देता है। जैसे भजन संहिता एक आठ में हम पढ़ते हैं, मुझसे मांग और मैं जाति जाति के लोगों को तेरी संपत्ति होने के लिए और दूर दूर के देशों को तेरी निज भूमि बनने के लिए दे दूंगा।
परमेश्वर हमें जाति जाति के लोगों को और दूर दूर के देशों को निज भूमि होने के लिए हमें देने के लिए वो वादा करता है। और वह लोहे का राजदंड लिए हुए उन पर राज्य करेगा, जिस प्रकार कुंभार के मिट्टी के बर्तन चकनाचूर हो जाते हैं, मैंने भी ऐसा ही अधिकार अपने पिता से पाया है। हालेलुया। यीशु मसीह ने पिता से जो अधिकार पाया, वो अधिकार परमेश्वर हमें यीशु मसीह के द्वारा जो हम जय पाते हैं और उसके कामों के अनुसार, उसके वचन के अनुसार हम करते रहते हैं, तो परमेश्वर वही अधिकार हमें देगा जो लोहे का राजदंड लिए हुए राज्य करता है। मसीह में प्रियो, इस समय परमेश्वर अपने प्रेम से उस लोहे के राजदंड को वो चलाता है, जो कि उसके पास आता है उनका हृदय चकनाचूर हो जाता है। प्रभु की ओर जो फिरता है, प्रभु उसे अनंत जीवन देता है। और अंत में लिखा है कि और मैं उसे भोर का तारा दूंगा, जिसके कान है वो सुन ले कि आत्मा कलीसिया को क्या कहता है। जो जय पाए उसके वचन के अनुसार जो कार्य करे, उनके परमेश्वर भोर का तारा जो यीशु मसीह है, परमेश्वर का जीवित वचन, परमेश्वर की सामर्थ, जो भोर का तारा एक चिन्ह है जिसके द्वारा परमेश्वर हमारे जीवन के अंदर उज्याला को प्रकट करता है। उसके सिवा और कोई नहीं है। यीशु मसीह के सिवा और कोई नहीं है। इस आकाश के नीचे पृथ्वी पर एक ही नाम हमें दिया गया है, वो है यीशु मसीह का नाम। और उसी नाम के अंदर उद्धार है, उसी के नाम, नाम के अंदर हमें जयवंत जीवन हमें प्राप्त होता है। और इसीलिए थूआतीरा की कलीसिया को जो संदेश प्रभु देना चाहता है कि तू इजेबेल की जो, अ, तेरे अंदर है उनके साथ तू, अ, समझौता नहीं करना, उनको निकालना है, उनकी गलत शिक्षाओं को निकालना है, उसको तोड़ना है। और इसलिए जब हम जो हमारे पास हैं, जो परमेश्वर का महान उद्धार हमारे पास है, परमेश्वर का प्रेम, उसका विश्वास, उसकी शांति हमारे अंदर है, उसे थामे रहना है। और जब तक यीशु मसीह का दूसरा आगमन ना हो जाए तब तक हमें उसी के प्रेम के अंदर, उसके वचन के अंदर, उसके, अ, संगति में हमें बना रहना है। और संसार से कभी भी समझौता नहीं करना है, शत्रु शैतान से कभी भी समझौता नहीं करना है, चाहे कैसे भी दिन आए। लेकिन जो परमेश्वर हमें जय दिलाता है वो निरंतर हमारे साथ साथ रहता है। और इन वचनों के द्वारा मैं प्रभु आप सभी को आशीषित करें।